अस्तम आकर्ति और उसके प्रकार अस्तम आकर्ति किसी एक चल के मुल्गी विविद विभागों के बीच का वित्रन दर्साता है जैसे अलग-अलग समय पर देश में साक्षर्ता का अनुपात इस्त्रियों और पूर्सों में किसी एक समय साक्षर्ता का अनुपात अस्तम आकर्ति फिरसे में दोरा रहो किसी एक चल के मुल्गी विविद विभागों के बीच का वित्रन दर्साता है इस प्रकार की आकुरती उधर्व या 36 अस्थम द्वारा बनाए जाती है। उधर्व मतल़ खड़ी रेखा में , खड़ी रेखा भताभ खड़ा जें। 36 अस्थम अरफाद आड़ी रेखा मतल़ आड़े में बनाये जाता है। उधर्व और 36 इसका एक गौर में उधारे दूँ आई पिल मेंच में आप देखते होंगे कौन से ओबर में कितना रन बनाया गया है किस ओबर में कितने रन दिये गया है इसकी जानकारी के लिए उसमें अस्तम आकुरती बनाया जाती है उधर्व यह खड़ी आकुरती होती है 36 मतब आड़ी रेखा में आकुरती होती है परतेक विभाग यह समय के लिए एक अलग अस्तम बनाया जाता है मतब जितने विभाग होंगे प्रात्मिक विभाग मादमिक यह सेवा छेत्र तीन विभाग तो तीन अलग-अलग अस्तम बनाया जाएंगे हर एक विभाग का अल तीसरा विभाजित अस्थामाक्रतु कितने प्रकार क्यों थी है ? तीन प्रकार की सरल अस्थामाक्रति में अधार किसी एक अधार जैसे कि प्रदेशों समयकाल इत्यादी पर किसी एक मुल्य को दर्शाया जाता है Arth Similar Staat sama przypadku मैं प्र鉄ष समयकाल के रूप डर्शाया जाता है जिसे हम सतभा कच युज। अधारन पताने जा रहा हूं शर युज क्यों हैं जन्वरी फरवरी लेकिन विकराय कितना है 35 मार्च pur cru साइट तुछ जन्वरी फर्वरी है इसे एक्स अक्ष पर दसा जाएगा जिसे हम आधार के नाम से जानते हैं क्या कहा जाता इसे आधार यह क्या है आधार और यह जो आप देख रहे अस्तम इसे उधर्वस्तम कहेंगे अगर आज के आधुनिक यूग में आगे के प्रस्ट में भी आएगा लेकिन अभी से आपको बता दे रहा हूं कि जो आधुनिक यूग आग चल रहा है टेकनोजी का कॉंप्यूटर का यूग चल रहा है उसमें खड़े अस्तम की जगा अब 36 अस्तम अर्थात आडी रेखा का ना जाता है यह जो आप देख रहे हो उद्धर वस्तम यह ओटार ऐक्स पर है जब इसे हम आड़ी अस्तम के रूप में बना जाता जिसे शैतिज अस्तम आकरती कहते हैं चलिए अब सरल अस्तम आकरती के बाद दूसरा हम प्रकार लेते हैं जिसका नाम है पास-पास की अस्तम आकरती पास-पास की अस्तम आकरती किसी एक आधार पर किसी एक चल का यनि आधार कितना है एक, चल कितना है एक, एक से अधिक वर्गों के लिए मूल दर्चाया जाता है, आधार भी एक है, चल भी एक है, लेकिन वर्गों की संख्या एक से अधिक है, सरलस्तम में आपने क्या देखा, आधार एक, चल एक और विभाग भी एक करके अलग है, लेकि एक तो है लेकिन एक से अधिक दर्साय गया है जैसे प्राथमी विभाग तो प्राथमी विभाग में अलग-अलग मादमी विभाग उस पे भी अलग-अलग विभाग सेवा चेत्र के भी अलग-अलग यानि कहने के अरथात यह है किसी एक अधार पर किसी एक चल का एक से अध कि पास-पास के संख्या एक से अधिक हो अभी में पिछे बताया कि समय अधारी तरह कर्थी बनाए जाती है तब समय भर चाहर्ब मांलोग के समयकाल एक अधार है साक्षर्टा एक चल है लेकिन उसमें इस्त्री और पुरुस ऐसे कितने वर्ग आगे दो तो यही आपको मैंने भी परिभासन में बताया कि आधार एक हो चल एक हो लेकिन वर्गों की संक्या एक से अधिक हो तब पास-पास की अस्तम आकरती बनाई जाती है चलिए इसका भी म मैंकाल का एक अधार है लेकिन विक्रेइ इक तब एक चल है लेकिन चल के कितने वर्ग कर दियें घरी छे क्रेया Bacin Brand विक्रेया मध्यम पौक्स का विक्रा बड़े वक्रेया यानि वर्गों की संक्या को एक से अधिक बार बना दिया गया है तो अब इसका कैसे आकरती बनाई जाएगी उसे आप देख सकते हैं तो यह आपके स्क्रीन पर यह आकरती आ रही है किस तरह से बनाया गया है सबसे पहने ऊपर छोटे बोक्स का यहां पर यह जो रंग भरा है आप कोई भी रंग कोई भी आकरती बना सकते जिससे की पता चल सके कि छोटे बॉक्स का विक्रह क्या है मद्यम बॉक्स का विक्रह बड़े बॉक्स का विक्रह यह तीनों बॉक्स को आप अलग अलग तरीके से बना सकते हैं ताकि तीनों बॉक्स का विक्रह एक दूसरे से अलग दिखाए दे और उसे यहां साथ सकते हैं हब यह देख सकते हैं कि कुल्ण मिलाकर तीन बॉक्स बने कि वर्गों कि संक्या लिक्षिए जनवरी फरवरी, यह हैं छोठा आम उपर देखा चोटे बोक्स का विक्राइक काला है तो ये काला चोटे box का हुआ, मध्यम box आप देख रहे हो और उसके बाद आप बड़े box दे रहे हो तो इसे हम कहते हैं पास-पास की अस्तंब आकर्ती कौनसी आकर्ती है, पास-पास की अस्तंब आकर्ती अब हम तीसरा प्रकार देखते हैं विभाजित आकुर्ती तीसरा प्रकार कौन सा लेंगे विभाजित आकुर्ती चलिए ध्यान से देखिएगा विभाजित अस्तंब आकुर्ती जब अस्तंब आकुर्ती के प्रतेक अस्तंब का मुल्य एक से अधिक हो अर्थात उप विभागों में वित्रण किया जाए एक बा अस्तम् आककृति के प्रतंब रची रची है। ये विक्रे है लेकिन ये कौन सा है ग्रामीन है ये विक्रे सेरी है यानि एक ही मुल्य है मुल्य कितना है एक ही है लेकिन उसे कितने भागों बाट दिया गए एक सेदी ग्रामीन और सेरी इसलिए अस्तम एक है लेकिन उसको मुल्यों को दो भागों में बाटा गया एक ही अस् दिखा थी प्रकार में आपको बताया है पहला प्रकार मैंने आपको बताया सरलस्तमब आकृती दूसरा प्रकार बताया बासजीक तीसरा अब मैं आपको अंतिम प्रकार बताने जा रहा हूं जिसका नाम में वृतांस आकुर्थी ठीक है देखेगा वृतांस आकुर्थी आपके स्क्रीन पर सामने आप देख रहे हूंगे वृतांस आकुर्थी अर्थात वृत का अंस एक वृत को एक समिस्ट मान लिया जाए और जानकारी को वृत में भाग करके दर्शाय जाए तो उसे वृतिस आकुर्थी बनती है वृतांस आकुर्थी अर्थात वृत का अंस एक वृत को एक समिस्ट मान लिया जाए जानकारी को वृत में भाग करके दर्शाय जाए तो वृतांस आकुर्थी बनती है इसकी एक और मैं चीच उसकी एक और जानकारी बता रहा हूं और उसकी परिभासा भी मैं आपको सामन रख रहा हूं सबसे पहले देखिए विर्तान साकर्थी कैसे बनाई जाती है और किस तरह से उसका उपयोग किया जाता है वह मैं आपको बताना जा रहा हूं वृत का छेत्रपल तीन सो साइट डिग्री होने से चल का कुल्यमूली भी कितना होता है तीन सो साइट डिग्री द्वारा दर्साया जाता है समझे यह ग्यारवी क्लास में जब आप विर्तान साकर्थी बनाते थे तब आपको जैसे नोवी दसवी इन दो क्लासों में आपने उपयोग किया होगा जिसे हम लोग अपनी समान निभासा में चांदा कहते थे तो उसे आप लोगोने देखा होगा कि उसमें 180 डिग्री का कौन तक आता था जेकिन ग्यारीन में जब उसी को पूरा गोलाकार में देखा गया तब वो 307 डिग्री का कौन बनता है तो वृत का चेतरपल 307 डिग्री होता है इसलिए चल का कुल मुली भी कितना होता है 307 डिग्री द्वारा दरसाया जाता है इसमें एक और संचिप्त परिभासा है कुल जानकारी के उप विभागों को वृत के अंस के अनुपात में दरसाया जाता है इस परकार की आकरती को वृतांस आकरती कहते हैं वृतांस आकरती ज्याद करने का सुत्र है जो आपको एक नंबर में पूछा जाएगा वृतांस बराबर समंदित मुल्य बटे कुल मुल तीन सो साइट now मैं आपको इसको अंक रखकर भी बता दे रहा हूं शमनित मुल्य समंदित मुल्य मतलब नीचे तालिका में देखें पुस्तक वस्थू है पर्तिसत खर्ज बीस पर्तिसत खर्ज को क्या माता गया समनित मुल्य उसको आपने ही यहां रखा 20 बटे में कितना लिया 100 और गुना में क्या रखा 300 20 बटे गुना 300 अब इसे कैसे निकाल सकते हैं तो ये 0 से आपने इसको 0 काड़ दिया इस सुन्ने को इस सुन्ने से काड़ दिया दोनों सुन्ने सुन्नी कट गए अब यहाँ पर बचा दो गुना 336 तो इसे अगर हम बराबर करते हैं तो कितना आता है 72 और यह 72 डिगरी यानि अब कितने कांस बनेगा 72 डिगरी कांस बनेगा और ये चीज़े आपके पुस्तक में भी दी गई है जिससे आप ध्यान से देख सकते हैं ठीक है? ये देखिए 20 गुने 300 साइंट भाग फर 100 बराबर 72 इस तरह से किया गया है लेकिन वृतांस आकरती बनाते समय या वृतांस आकरती बनेगी या नहीं बनेगी इसको परखने के लिए इसकी जाज करने के लिए एक समशिप्त तरीका है जैसे ही आपके पेपर में आपके प्रस्न पत्र में तालिका दिया हो तो जो समंदित मुल है उस समंदित मुल को पहले योग कर लीजिए योग अर्था जोड कर लीजिए अगर उसका जोड सव आता है तब आप निश्चित हो जाए यह व्रितांस हाकरती बनेगी दूसरा एक और चीत जब आप व्रितांस हाकरती के लिए उसे व्रितांस ज्यात करने के रिती बना रहे हैं लगा रहे हैं और ज्यात करने डिगरी हमारी सारी सही है जग गलत यह जानना है तो उसके लिए तरीका है कि जितना भी आपने अंस विरतांस की गणना की है जो अंस प्राप्त हुआ है उस अंस का योग निकाल लीजिए अगर वो सारे डिगरी वो सारे अंस का योग 300 science degree प्राप्त होता है तब आपका विर्तांस की घणना सही है इस तरह से हम पता लगा सकते हैं जाज कर सकते हैं कि हमारी जो विर्तांस की घणना है वो सही है या गलत है और एक और मैं जानकारी दे रहा हूं कि विर्तांस आकरती जब बनाते तो सबसे पहले एक गोलाकार वृत बनाईए और उसे बीच में से विभाजित कीजिए जहां पर आपको वो चांदा रखना होता है और उस चांदे को रखने के बाद जितना वृतांस गड़ना के डिग्री आईए उतने डिग्री का कोण बनाते चले जाईए और अगर जानकारी हमारे पास एक से अधिक होती जैसे आप देख रहें वस्तुए पुस्तक, स्टेश्री, फोन, कॉंप्यूटर, नास्ता, कपड़ा इतादी दिया है तो उन सबको दर्साने के लिए जैसा आपको मैंने पिछले भी बताया ग्राब में कि अलग-अलग संकेत के द्वारा आप उसे दर्सा सकते हैं तो यह आपको मैंने बताया इस वीडियो में आकुरती, पहले आकुरती बताया समय अधारित रेखाकृती, दूसरा बताया अस्तम अधारित आकृती, अस्तम अधारित आकृती के तीन प् करती, की?